Culture, knowledge and politics. Title ही बहुत इंटरेस्टिंग है, तो जाहिर है इससे रिलेटेड और रेलिवेंट जो डिबेट है उसमें आपके लिए भी बहुत कुछ है और मेरे लिए भी, क्योंकि कल्चर जो है उसको समझना क्यों इम्पोर्टेंट है। हर इलाके के रहने वाले लोग सदियां गुजारते हैं, सदियों बहुत सारी रवायात को प्रैक्टिस करते हैं और फिर वो जनरेशन टू जनरेशन वो रवायात जब आगे ट्रांसफ़र होती हैं तो वो उस इलाके की सकाफ़त बन जाते हैं। And political sociology has a deep link with the growth of the culture, क्योंकि Political Sociology बेसिकली इंसानों से मुतालिक इल्म है और इंसानों का अपनी सकाफ़त के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ भी होता है और बहुत गहरी जज्बाती वाबस्तगी भी। चुनांचे ये टॉपिक जो है ये बाकी आम रवायती जो टॉपिक होते हैं उनसे थोड़ा हट के है और इसमें इसका इंटरेस्ट जो है वो हमारे लिए as student of political sociology इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि हम जिस कल्चर के साथ हमारा वास्ता या ताल्लुक़ पड़ता है वो सियासी सकाफ़त है, पॉलिटिकल कल्चर है। अब पॉलिटिकल कल्चर उस आम कल्चर की वो डायमेंशन जो हमारी सियासत, सियासी रवायात बनाती हैं, उसको हम पॉलिटिकल कल्चर का नाम जो है वो देते हैं। Because culture is an analytical tool in which is getting much more importance nowadays, and scholars are paying more attention to the cultural dimensions of all political institutions and processes. And the civic culture approaches provide tools for understanding the politics of social life regardless of our own value judgment. अब देखिए, एक तो हमारा अमूमी रवैया होता है जिसमें हम तयन करते हैं कि सही क्या है, गलत क्या है। हम खुद ब खुद फैसले करने लग जाते हैं अपनी पसंद और नापसंद की बुनियाद पर, वैल्यू जजमेंट्स देते हैं कि कौन सी चीज़ जो है वो ज़्यादा सही है, कौन सी चीज़ गलत है। लेकिन जब कल्चर की बात आती है तो कल्चर और जो पॉलिटिक्स का ताल्लुक़ है वो कैसे बनता है, ये बहुत मज़े की कहानी है। देखिए, बचपन में जब हम बहुत छोटे होते हैं तो बहुत सारी याददाश्त और बहुत सारी ऐसी मेमोरीज़ हमारे जहनों पर, जहनों के अंदर कहीं जमा होती रहती हैं जो हमारा कॉग्निटिव मैप बनाती हैं। ठीक है, ये कॉग्निटिव मैप क्या होता है?
याद कीजिए, पहली दफ़ा जब आपसे ये कहा गया कि आपने अपने फैमिली में जो सबसे बड़े थे उनका कहा मानना है, तो आपको क्या सिखाया गया? Basically that is the introduction of authority, कि घर में एक बड़ा है जिसके पास ये पावर है कि उसकी बात हम सब घर वालों को माननी है, ठीक है। अब वो अथॉरिटी का इंट्रोडक्शन, फिर जब हम स्कूल गए तो वहाँ पर हमें डिसिप्लिन सिखाया गया, तो हमारे कॉग्निटिव मैप के अंदर एक और याददाश्त आ गई, वहाँ एक और मेमोरी जो है वो स्टोर हो गई। अब ये वो रवैये होते हैं जब जैसे जैसे बड़े होते चले जाते हैं तो हमारे कॉग्निटिव मैप के ज़रिए, हमारे इस नॉलेज के ज़रिए जो हमने एक्सपीरियंस किया होता है, जो हमारी तरबियत के साथ हमारी शख्सियत का हिस्सा बना हुआ होता है, इसको हम रिफ्लेक्ट कब करते हैं? जब हमें अपना वोट कास्ट करना हो, हमारी सियासी पसंदीदगी नापसंदीदगी, कौन सा सियासी लीडर हमें पसंद है, कौन सा सियासी लीडर हमें पसंद नहीं है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी हमें पसंद है, कौन सी गवर्नमेंट का कौन सा फ़ैसला हमें पसंद है। तो ये सब लाइकिंग डिसलाइकिंग जो हैं ये हमारे उस तरबियत के ज़रिए अनजाने और ना अनजाने में हमारे कॉग्निटिव मैप के ज़रिए हमारी शख्सियत का हिस्सा बनकर जब हमें सोसाइटी को रिटर्न करना होता है तो ये रवैये हमारे साथ मुतासर हमें करते हुए हमारे रवैयों से ज़ाहिर होते हैं। इसमें जो एक और अहम बात जो हमें नहीं भूलनी वो ये है कि हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं, हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, बाज़ औक़ात बहुत सारे प्रोटेस्ट ग्रुप्स होते हैं, बाज़ औक़ात हम कहीं पर ये देखते हैं कि कहीं कोई बाकायदा इनकलाब आ रहा है या इनकलाब की बात हो रही है, इन सब का ताल्लुक़ असल में किससे होता है? हमारे इमोशन से होता है, हमारे जज्बात और हमारे कॉग्निशन से। यानी हम हम जो बातें पसंद करते हैं, जो नापसंद करते हैं, वो सब हमें हमारे रवैयों को तश्कील देते हैं और फिर हम कहीं ना कहीं इन रवैयों का इजहार करते हैं। और फिर Political Sociology जो है इसका ये क्या है बेसिकली, ये डायलॉग बिटवीन कल्चर्स है।
यानी दुनिया के अंदर जो मुख्तलिफ़ कल्चर्स मौजूद होते हैं, इनके दरमियान राब्ता डिज़ाइन करती है Political Sociology अपने टॉपिक्स के ज़रिए और एक दूसरे को लिंक करती है, माशरों को लिंक करती है, अफराद को लिंक करती है और उन तमाम ग्रोहों को लिंक करती है जिनका एक दुनिया में रहते हुए आपस में ताल्लुक़ नागुज़ीर है।